हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल ENDLESS STORIES पे एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जेएनयू के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, जेएनयू का पूरा नाम है जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी, जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय। दोस्तों, जेएनयू हमेशा चर्चा में बना रहता है। कभी वहाँ पे हिंसा होता है तो कभी वहाँ के बच्चे फीस बढ़ाए जाने पर प्रदर्शन करते हैं, तो कभी वहाँ के बच्चों के ऊपर आरोप लगाया जाता है कि वह देश विरोधी नारे लगा रहे हैं। दोस्तों, 5 जनवरी को फिर वहाँ पे हिंसा हुई और जिसके बाद जेएनयू फिर से एक बार चर्चा में है। लेकिन दोस्तों, कल जेएनयू किसी और बात के लिए भी चर्चे में आया है और दोस्तों, ये जो नया बात है वो हिंसा से जुड़ा नहीं है। दोस्तों, UPSC ने IES परीक्षा को कंडक्ट करवाती है और दोस्तों उसी का रिजल्ट आया है। IES का मतलब मैं आपको बता दूं, इंडियन इकोनॉमिक सर्विसेज। ये UPSC ही इस एग्ज़ाम को भी कंडक्ट करवाती है। और दोस्तों, इस एग्ज़ाम में कुल 32 सीटें होती हैं ऑल ओवर इंडिया, जिसमें से कि 18 सीटों पर जेएनयू के बच्चों ने ही बाजी मारी है। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पे अभी नए हैं और चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, नहीं तो बाद में आप भूल जाइएगा। दोस्तों, UPSC ने इंडियन इकोनॉमिक सर्विसेज परीक्षा 2019 के परिणाम जारी कर दिए हैं, जहां एक ओर जवाहरलाल नेहरू में 5 जनवरी को हुई हिंसा के कारण तनाव का माहौल है, तो वहीं इसी बीच UPSC ने IES परीक्षा के परिणाम जारी किए। दोस्तों, इस परीक्षा में जेएनयू के 18 छात्रों ने सफलता हासिल की है। इंडियन इकोनॉमिक सर्विसेज में ऑल इंडिया लेवल पर सिर्फ 32 सीटें ही होती हैं और दोस्तों, अकेले जेएनयू कैंपस के छात्रों ने 32 में से 18 सीटों पर कब्जा किया है। इस परिणाम के आते ही यह साफ हो गया है कि जेएनयू छात्रों को पढ़ने का माहौल देता है और वहाँ का शिक्षा स्तर काफ़ी बेहतर है, काफ़ी बढ़िया है। दोस्तों, हाल में हुई हिंसा के बाद एक बार फिर जेएनयू को लेकर अलग-अलग बहस जारी है। जो सत्ताधारी दल है, जो रूलिंग पार्टी है, उससे जुड़े राइट विंग राजनेता लगातार जेएनयू पर टुकड़े-टुकड़े गैंग का आरोप लगाते हैं और लगा भी रहे हैं, जबकि लेफ्ट विंग से जुड़े नेता और छात्र नेता जेएनयू को बेस्ट यूनिवर्सिटी बताकर मौजूदा सरकार पर उसे बर्बाद करने का आरोप लगाते रहते हैं।
दोस्तों, इस बीच UPSC द्वारा आया यह रिजल्ट यह दर्शाता है कि जेएनयू कैंपस का माहौल चाहे कुछ भी हो, लेकिन जब भी शीर्ष परीक्षाओं की बात आती है तो वहाँ के छात्र अपना परचम जरूर लहराते हैं। और दोस्तों, IES इंडियन इकोनॉमिक सर्विसेज का जो रिजल्ट आया है, परिणाम आया है, उस एग्ज़ाम में जिन्होंने टॉप किया है वो उड़ीसा के रहने वाले हैं और उन्होंने भी जेएनयू से ही पढ़ाई की है। तो दोस्तों, एक और जहां 32 में से 18 सीटें जेएनयू के बच्चों ने कब्जा किया है और टॉपर भी जेएनयू से हैं। तो दोस्तों, हमें जो दिखाया जाता है, जो बताया जाता है जेएनयू के बारे में, शायद वो पूरी सच्चाई नहीं है। दोस्तों, वहाँ का जो पढ़ाई का स्तर है वो काफ़ी अच्छा है। और दोस्तों, क्योंकि वो एक पॉलिटिकल क्राइसिस का शिकार बन चुका है, वहाँ पे अब उस यूनिवर्सिटी को लेके जो अलग-अलग पार्टी, अलग-अलग विंग है, वो उस पर पॉलिटिक्स करते हैं, इसलिए जेएनयू इतना बदनाम हो चुका है। नहीं तो दोस्तों, वहाँ का जो पढ़ाई का स्तर है वो काफ़ी बढ़िया है और आपको वो इस रिजल्ट से ही पता चल सकता है और पता चल गया है कि वहाँ का पढ़ाई का स्तर कितना अच्छा है। तो दोस्तों, वीडियो कैसा लगा लाइक कमेंट करके बताइए। वीडियो को अगर अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, शेयर कीजिए और दोस्तों चैनल को अगर।